हलो एंग गुड मॉनिंग एवरिवन आप सभी लोगों का सौगत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ग्लॉस पर मैं हूँ डॉक्टर मॉनिका और आज हम बाइस सितंबर से रिलेटेट जितने भी इंपॉर्टन क्वेशन बन सकते हैं उन पर डिसकॉशन करने वाल है सिर्फ मोत एक बार मिलती है जिन्दगी हर रोज मिलती है तो इसी मोटिवेशनल कॉट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन फर्स्ट क्वेशन है विच हैस्ट क्लीन सूजल प्रदेश ऑफ इंडिया भारत का पहला स्वच्च सूजल प्रदेश कौन सा बना है तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बना है अंडमान और निकोबार आइरलेंड 10 का करेक्ट आंसर है केंद्री जल शक्ती मंतरी गजेंद्र सिंग शिखावत ने अंडमान और निकोबार द्वीब समू को भारत का पहला स्वच्च सूजल प्रदेश घोसिल किया है और इस सत्यापित किया गया है केंद्र शाषित प्रदेश ने सभी 368 विद्या लयो 558 आंगनवाडी केंद्रों और 202 में सारोजनिक संस्थानों को पाइप से पानी सप्लाई करवाई है अब अंडमान और निकोबार द्वीब समू गोवा और तैलंगाना के बाद गाउं में नल क पानी की सप्लाई में 100% कवरेज हासिल करने वाला देश का तीसरा केंद्र शाषित प्रदेश ये बन गया है अंडमान और निकोबार आइरलेंड के हम बात करें तो इसकी जो स्तापना है ये एक नवंबर 1956 को हुई थी और इसकी जो कैपिटल है यह है पोर्ट ब्लेर और ल लिक्विड मिरर टेलिसकोब बीन इंस्टॉल्ड तो ये लगा है उत्राखंट के अंदर विच हैस बिकम दर फरस्ट मेट्रो सिटी ओफ इंडिया तो गैट बायो डायवर्सिटी रजस्टर तो जो यह है कॉलगत्ता वेस्ट बेंगॉल है विच हैस बिकम दर फरस्ट स्ट इंडिया तो फॉर्म एड ड्राउन फोर्स तो रेस्क्यू दर पिपल ट्रेप्ट इन दा डाइजस्टर तो यह जो है जो ड्राउन फोर्स है यह जो है उत्राखंट के अंदर लगा है विच हैस बिकम इंडिया फरस्ट कार्बन न्यूट्रल पंचाय तो यह बनी है पल्ली तूनामेन डूरंड कब 2022 टाइटल फुटबल टूनामेन डूरंड कब 2022 का जो टाइटल है यह किस ने जीता है तो इसका करेक्ट आंसर होगा यह जो है बैंगलुरू फुटबल क्लब ने जीता है 20 का correct answer है Durant Cup 2022 का जो टाइटल है ये Bangaluru FC की जो टीम ने जीता है और final में Bangaluru ने Mumbai City FC को 2-1 से हरा कर ये जो टूर्नामेंट है ये अपने नाम किया है Bangaluru की टीम पहली बार ये जो टाइटल है ये जीतने में काम्याब रही है Durant Cup भारत में 3 प्रमुख Football टूर्नामेंटों में से एक है और अन्ने दो Indian Super League और Super Cup है इसका जो venue है ये इंडिया के अंदर हुआ था और इस बार जो edition है ये 131 वा edition था Football related questions को हम revise करें Where will the football tournament FIFA World Cup 2026 be held? तो ये होने वाले हैं America, Mexico और Canada के अंदर Who has won the title of Indian Super League 2021-22? तो ये जीता है Hyderabad Football Club ने Football tournament AFC Women's Asia Which country's team has won the title of Cup 2022? तो ये जो है चाइना ने जीता है Which country will host the football tournament FIFA under 17 Women's World Cup 2022? तो ये जो host करने वाला है इंडिया करने वाला है Where will the football tournament FIFA E Nations Cup 2022 be organized? तो ये होने वाला है Copenhagen, Denmark के अंदर Third number question है Which state government has announced the introduction of no back day And compulsory sports period in all schools To reduce the burden of school student स्कूली चात्रों का बोजगम करने के लिए किस राजसरकार ने सभी स्कूलों में No back day और अनिवारे खेल अवदी शुरू करने की घोशना की है तो इसका correct answer है ये भीहार government ने किया है Cease का correct answer होगा भीहार government चात्रों के बस्ते का बोजगम करने के लिए स्कूलों में No back day नियम सब्ता में कम से कम एक बार जो है ये अनिवारे खेल का जो पीरियड है ये शुरू करने की तैयारी में है और सब्ता ही No back day में कार्य आधारित व्यावारी कक्षाय होंगी और सब्ता में कम से कम एक बार जो चात्र है ये अपने टिफिन बॉक्स के साथ ही स्कूल आएंगे और उस दिन उन्हें किताबे ले जाने की ज़रूरत नहीं होगी ये जो दिन है ये व्यवारिक और अनुभवा आत्मक चीजे सीखने के लिए ये समर्पित होगा और इस तरह की नीती का जो उद्देश्य है ये चात्रों को विबिन गती विदियो में शामिल करना है जो उनके सीखने पर सकारात्मक प्रभाव डाल सकता है और ये जो पहल है ये रास्टे सिख्षा नीती 2020 के अनुरूप है और इसे सरकारी और नीजी दोनों विद्यालेओं में नालागू जो कहा है इसे किया जाएगा बिहार के हम बात करें जो बिहार डे है ये सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 22 मार्च को इसकी स्तापना 22 मार्च 1912 के अंदर हुई थी इसकी कैपिटल पतना है और चीफ मिनिस्टर भी है नितिश कुमार फर्स चीफ मिनिस्टर थे कृष्णा सिन्हा बिहार जो गवर्नर है ये है फागू चोहान फर्स गवर्नर थे जै रामदास दोलत राम चीफ जस्टिस है संजे करोल फोर्न नमबर क्वेशन है विस सिटी हैस बीन नेमड एस दे फर्स टूरिज्म एन कल्चर कैपिटल ऑफ शंगाई कॉर्परेशन और ये ये वर्स दोहजार बाईस और तेज के लिए संगाई सयोग संगटन की पहली परियतन और सांसकर्तिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये किया गया है वारानसी को ये इसका करेक्ट आंसर है वारानसी के मंदिर शहर को आयोजित S.C.O. शिकर सम्मेलन के दोरान पहली बार S.C.O. परियटन और सांसकर्तिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है और उजबेकिसान के समरकंद में जो आयोजित संगाई सायोग संगटन के जो रास्ट अध्यक्षों की परिशद की जो 22 वी बैठक है इसके दोरान 2022 और 2023 की जो अवदी है इसके लिए पहली बार S.C.O. परियटन और सांसकर्तिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है और ये भारत और अन्य S.C.O. सदश्य देशों के बीच परियटन सांसकर्तिक और मानविय आदान प्रदान को बढ़ावा देगा इस रूप रेका के तहट 2022 और 2023 में वारानसी में विब्भिन कारिकरमों का आयोजिन किया जाएगा S.C.O. परियटन और सांसकर्तिक राजधानी के नामंकन के लिए नियमों को 2021 में दुश्यामबे S.C.O. शिकर समेलन में अपनाया गया है S.C.O. के बाद करें शंगाई कॉर्परेशन और्गिनाइजेशन की तो इसकी स्तापना 2001 के अंदर हुई थी इसका जो हेड़कॉर्टर है ये बीजिंग चाइना के अंदर है और सेकेटरी जनरल है बलादमी नौरवर और जो सेकेटरी जनरल है ये है जांग में जो कंट्री मेंबर्स है ये है इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, रशिया, कजाकिस्तान, उजबेकिस्तान, किर्गिस्ता और तजाकिस्तान और इरान है फाइफ नंबर क्वेशन है अकोर्डिंग टू दर रिपोर्ट रिलीज बाई दर लो मिनिस्ट्री विच स्टेट हैस टॉप्ट इन इंडिया इन दर नंबर ओफ पैंडिंग केसेज इन फास्ट्रेक कॉर्ट कानून मंत्राले के द्वारा जारी करेक्ट आंसर होगा उत्तर प्रदेश जो है इस पर टॉप पे रहा है इसका करेक्ट आंसर है देशपर की फास्ट्रेक अदालतों में महिलाओ बच्चों और वरिस्ट नागरिकों के खिलाब जगन्य अपरादों के लंबित 13.81 लाग मामलों में उत्तर प्रदेश की जो हि किये गये हैं वही लगबक 35,000 मामलों का निप्टान किया गया है जिससे साफ दिक रहा है कि मामलों में लगादार व्रदी हो रही है नेम्स ओफ टॉप थरी स्टेट की हम बात करें तो फर्स्ट पे है उत्तर प्रदेश सेकिंड पे है महारास्ट और थर्ड पोजिशन पे ह दॉक्टर बी आर अंबेड कर दे फादर ओफ दे इनियन कॉंस्टिटूशन किस राज सरकार ने नए एकिकरत सची वाले परिशर का नाम भारती सविधान के पिता दॉक्टर बी आर अंबेड कर के नाम पर रखने की घोशना की है तो ये किया है तेलंगाना गवर्मेंट न है तेलंगाना राज्य सरकार ने हैदराबाद में एक नए एकिकरत सची वाले परिशर का नाम बाबा साहिब बी आर अंबेड कर के नाम पर रखने की घोशना किया है और ये जो कदम है ये तेलंगाना विधान सबा के द्वारा सर्व सम्मत्ती से एक प्रस्ताव पारित करन न्यू नेम ओफ एलजी मेडिकल कॉलेज और पहमताबाद तो इसका नाम रखा जाएगा नरेंद्र मोदी मेडिकल कॉलेज के नाम से री नेम ओफ किबुतू मिलिटरी गैरिशन मिलिटरी स्टेशन और अरुनाचल प्रदेश तो इसका नया नाम है जनरल विपिन रावत मि दिली तो इसका जो नया नाम है इंडिया इंटरनेशनल आर्बिटेशन सेंटर के नाम से रखा जाएगा रेलवे ट्रांसफोर्मिंग यूनिवर्सिटी जो गुजरात है इसका जो नया नाम है ये कर दिया गया है गति शक्ति यूनिवर्सिटी 7. Question है Where was the Global Clean Energy Action Forum 2022 Organized Global Clean Energy Action Forum 2022 जो बाइस है इसका जो आयोजेन है ये कहाँ पर हुआ है तो इसका correct answer होगा ये हुआ है अमेरिका के अंदर इसका correct answer है अमेरिका में आयोजीद Global Clean Energy Action Forum की बैठक में भाग लेने के लिए केंद्रिय मंत्री जितेंद्र सिंग रवाना हुए है और इस बार की जो थीम है ये Rapid Innovation and Deployment मतलब इसका जो अर्थ है ये स्वच उर्जा प्रोध्योगी कियों की तैनाती के लिए संयोग और सांजा रण नितियों के माध्यम से नवाचार की गती और पैमाने को तेज करना इस बार की थीम रखी गई है और इसका जो आयोजन है ये 21 से 23 सितंबर 2022 के बीच में किया जाएगा पहले Global Clean Energy Action Forum की मेजबानी पिट्सबर्ग में अमेरिका करेगा जो तेरवे स्वच उड़जा मंत्री इसतरी है और साथवे Mission Innovation Ministerial का संयुकत आयोजन है Global Clean Energy Action Forum के पून सत्र एवं गोल में समिलन में बड़े नजदी की सम्मद इस्तापित होने की संभावना है और विबिन देशों से कम से कम 30 मंत्रियों सैकडों CEO और व्यापार दिगजों व्यज्यानी को एवं शिक्षा विदो सहीत सभी हित धारकों को एक साथ इस मंच पर लाएगा और साथ ही ये स्वच उर्जा की चिंताओं से सम्मंदित मुद्दों के बारे में प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतरत में भारत के द्वारा अरजित की गई अग्रेणी भूमिका को भी स्विक्रिती प्रदान करेगा एट नमबर के एशन है विश मैडल हैस बीन वान बाई इनियन रेसलर बजरंग पूनिया इन दे वर्ड रेसलिंग चैंपियंशिप 2022 विश्व कुष्टी चैंपियंशिप 2022 में भारतिय पहलवान बजरंग पूनिया ने कौन सा जो मैडल है ये जीता है तो इसका करेक्ट आंसर है इन्होंने ब्रॉंज मैडल जीता है मशूर पहलवान बजरंग पूनिया सर्विया की राजधानी बैल ग्रेड में काश्य पदक जीत कर विश्व कुष्टी चैंपियंशिप में चार पदक जीतने वाले पहले भारतिय ये बन गए है पिछले साल टॉक्यो ओलंपिक में इन्होंने काश्य पदक जीत कर बजरंग पूनिया ने काश्य पदक मुकाबले में प्यूर्टो रिको के सेबेस्टियन सी रिवेरा पर ग्यारा नो से जीत हांसिल की थी बजरंग पूनिया का ये विश्व कुष्टी चैंपियंशिप में तीसरा काश्य पदक है और जो प्रसिद भारतिय पहलवान ने इससे पहले ही 2013 में बुड़ा पेस्ट 60 किलोग्राम जो भारवर्ग है इसके अंदर काश्य पदक जीता था 2018 के अंदर बुड़ा पेस्ट के अंदर ही 65 किलोग्राम भारवर्ग में इन्होंने रज़त पदक भी जीता था और 2019 के अंदर नूर सुल्तान के अंदर 65 किलोग्राम भारवर्ग के अंदर इन्होंने काश्य पदक जीता है नाइन नमबर ग्वेशन है फिल्म एक्टर मनोज बाशपेई हैस रिलीज ए बुक टाइटल मुस्कुराते चंदलम है और कुछ खामोश या नामक पुस्तक का विमोचन किया है और इस पुस्तक को किस ने लिखा है तो इसका करेक्ट आंसर होगा इसको जीवेश नंदर ने लिखा है बीस का करेक्ट आंसर है नई दिल्ली में एक समारों में जाने माने अभिनीता मनुझ बाईजपई नेम सूचना और प्रसारण सचीव अपूर्व चंद्रा की उपस्तिती में मुस्कुराते चंदलम है और कुछ खामोशिया नामग पुस्तक प्रकाशित की है पुस्तक के अंदर विबिर प्रकार की कविताओं की पेशकरश की गई है इसके लेखक जिवेश नंदन है और श्री अपूर चंद्रा ने उस समय अपनी राय व्यक्त की और टिपनी की की पुस्तक हाश्य और दर्शन पर केंद्रित है टॉप फाइब बुक्स को हम रिवाइज करें बिजनिस आफ स्पोर्ट्स द विनिंग फॉर्मूला फोर सक्सेस जो बुक है ये विनित करने के द्वारा लिखी गई है लिडर्स पॉलिटिशन सिटीजन फिप्टी फिगर हूँ इंदिया पॉलिटिक्स तो ये राशिद किडवाई के द्वारा लिखी गई है लिसन टू यॉर हाइब लंडन एडवेंचर जो बुक है ये रसकिन बॉन के द्वारा लिखी गई है ये प्लेस कॉल्ड हॉम जो बुक है ये प्रितीश शिनॉय के द्वारा लिखी गई है 10 नमबर क्वेशन है और जो CEO है ये कौन बने है तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बने है म्रले मंडन बने है 20 का करेक्ट आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक की मंजूरी के बाद प्रहले मंडल को 3 साल के लिए CSB बैंक का नियमित प्रभन निदेशक और मुख्य कारे पालक अधिकारी निउक्त किया गया है मंडल इससे पहले बैंक के अंत्रीम MD और CEO थे बैंक के निदेशक मंडल ने उन्हें 15 सितमबर 2022 से 3 साल की अवधी के इस पद पर नियुक्त किया था TOP 5 MD & CEO को हम रिवाइज करें MD & CEO of Technology Company Infosys तो ये बने है सलेल पारेक New MD & CEO of Larsen & Turbo Limited तो इसके जो CEO & MD है ये SN Supramaniam बने है Aviation Company Air India's New MD & CEO तो ये Campbell Wilson बने है New MD & CEO of Maruti Suju की इंडिया तो ये बने है हिशाशी Tekoji New MD & CEO of National Assets Reconstruction Company Limited तो ये बने है नटराजन सुंदर चलिए कल के जो MCQ है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं First question है पांच लाग करोड मार्केट के पार करने वाला भारत का तीसरा बैंक कौन सा बन गया है तो ये बन गया है State Bank of India 20 का correct answer होगा Second question है भारत के जो नए वाणी जी सचिव है ये कौन बने हैं तो इसका correct answer होगा सुनील बर्थवाल बने है ये इसका correct answer है Third question है Crypto Farm Channel Assets द्वारा जारी Global Crypto Adoption Index 2022 में भारत कि सिस्तान पे रहा है तो इसका correct answer है ये fourth position पे रहा है Fourth question है किस भारती महिला विज्यानिक को फ्रांस के सर्वोची नागरिक पुरशकार Knight of the Leason of Honor से सम्मानित किया गया है तो ये सम्मान मिला है Dr. Swati Piramil को ये इसका correct answer है Five number question है भारत के जिंतर वे शत्रण ग्रेंड मास्टर कौन बन गए है तो इसका correct answer होगा ये बन गए है प्रणव आनंद 20 का correct answer है Six number question है मुंबई में आयोजेत वित्य इस्तिर्ता और विकास परिशत की 26 वे बैठक की अध्यक्षता किस ने की है तो इसका correct answer होगा निर्मला सीता रमन के द्वारा इसके अध्यक्षता की गई है Seven number question है एहमदाबाद के LG Medical College का नाम बदल कर नया नाम क्या हो गया है तो इसका नया नाम हो गया है नरिंद्र मोदी Medical College के नाम से Eight number question है किस संस्थान के शोद गरताओं ने सोने के नैनोकणों पर लेपीद बैक्टिरिया के द्वारा इस्तरावित गोलाकार पुट्टिकाओं का उपियोग करके टीवी के खिलाब नई वैक्सीन विक्सित की है तो इसका correct answer होगा Indian Institute of Science Bengaluru के द्वारा इसे डवलप किया गया है Nine number question है किस राजय सरकार ने सरकारी नौकरियों में SCST, पिछरा वर्क, औबिसी और आर्थिक रूप से कमजोर वर्क के सदश्चों के लिए सततर परसेंट आरक्षन देने का वो प्रस्ताव को जो है अपनी मंजूरी दी है तो ये जारकन गवर्नमेंट ने दी है 10 number question है फसल सुधार के लिए कि संस्थान नई राश्ट्र या इस तर पर करत्तग्य हैक्तों 3.0 का आयोजन किया है तो इसका correct answer होगा Indian Council of Agriculture Research के द्वारा इसका आयोजन किया गया था और ये था कलका study gloss question भारत में टीबी को 2025 सक खत्म करने के लिए जो प्रधान मंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान है इसकी शुरुवात किसने की है तो इसकी शुरुवात की है राष्टपती, द्रौपती, मुर्मू के द्वारा सीस का correct answer होगा और ये है आप लोग के लिए आज का study gloss question युवाव की सिक्षा और आध्यात में गुणों में व्रधी करने के लिए दुनिया का जो पहला संसकार केंदर है ये कहाँ पर खोला जाएगा तो इसका अंजा मुझे comment section में दीजेगा यह हमारा telegram channel है यहाँ पर आपको सारे question quiz के format में available हो जाएगे यहाँ जाकर आप उनकी जादर जादर practice कर सकते हैं I hope आपको session पसंद आ रहे होंगे अगर पसंद आ रहे हैं तो इसे like कीजिए अपने दोस्तों के साथ में share कीजेगा तो चले मिलते हैं हम एक नए session के साथ में